जम्मू कश्मीर में उमर अब्दुल्ला के शपथ ग्रहण के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी के चीफ akhilesh yadav के बीच एक बड़ी मुलाकात हुई। इस मुलाकात की तस्वीरें जहां सामने आ रही हैं, तो वहीं इस मुलाकात को लेकर कई बड़े सवाल भी खड़े किए जा रहे हैं। अब इस पर समाजवादी पार्टी के चीफ ने बड़ी प्रतिक्रिया दी। राहुल गांधी से अपनी मुलाकात पर akhilesh yadav ने कहा, अखिलेश ने कहा, मिलना जुलना ठीक होता है, मिलते रहना चाहिए। हमारे मिलने से हड़कंप मचा है तो मचने दीजिए। इसके अलावा कन्नौज सांसद ने यूपी में उपचुनाव के लिए सीटों के फैसले पर कहा कि जल्द ही फैसला भी हो जाएगा। इन सब के बीच सूत्रों ने दावा किया है कि कांग्रेस को सपा गाजियाबाद और खैर सीट दे सकती है। सपा ने अभी तक छह सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान किया है। इसमें से एक सीट मिल्कीपुर पर अभी चुनाव का ऐलान नहीं किया गया है। ऐसे में बाकी बची जिन पांच सीटों पर सपा ने उम्मीदवारों की घोषणा की है, उनमें करहल, फूलपुर, मझवा, सीसामऊ और कटहरी सीट शामिल है। अब सिर्फ कुंदरकी, खैर, गाजियाबाद और मीरापुर सीटों पर ऐलान बाकी है। खबर के मुताबिक सपा नेता ने नाम न छापने की शर्त पर भी कहा कि हमारे पास खैर सीट पर ज़्यादा मजबूत कैंडिडेट हैं, अगर कांग्रेस नहीं मानेगी तब उसे खैर सीट ऑफर की जाएगी। तो यहाँ पर गुटबाजी भी सीधे सीधे तौर पर देखी जा रही है। हालांकि अपने दर्शकों को हम ये बता दें कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अजय राय ने सीधे तौर पर समाजवादी पार्टी के खिलाफ हल्ला बोल दिया था। उन्होंने कहा कि akhilesh yadav ने छह सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया, हमसे पूछा तक नहीं। तो ऐसे में यही माना जा रहा है कि क्या नाराजगी akhilesh yadav और राहुल गांधी के बीच दिखाई दे रही है। हालांकि जो मुलाकात अभी सामने आई है, जिस उस मुलाकात को देखने के बाद ऐसा नहीं लग रहा है कि दोनों के बीच में किसी तरीके की कोई फुटमस है, लेकिन हाँ, ये बात साफ तौर पर नज़र आ रही है कि क्या वाकई बहुत बड़े हद तक आगे जो सीट शेयरिंग का मुद्दा होगा वो बहुत आसानी से हो जाएगा या मामला अगर फंस जाता है, क्योंकि हरियाणा में कांग्रेस को झटका लगा, उसके बाद समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav ने बड़ा फैसला लिया और ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि क्या वाकई सीट शेयरिंग जो की जाएगी उत्तर प्रदेश में, इसका बड़ा फायदा इन्हें उपचुनाव में मिल पाएगा।